Internet and Communication The Internet Objectives इस हिस्से में आप सीखेंगे कि ISP क्या है, वेब ब्राउजर कैसे ओपन और कैसे ग्लोज किया जाता है और इसे कैसे इस्तमाल किया जाता है Internet Explorer 11 में कौन-कौन से फीचर्स और उनके क्या-क्या काम है एक से ज्यादा वेब पेजिस कैसे ओपन किये जाते है और ब्राउजर की सेटिंग्स और हेल्प फाइल कैसे यूज की जाती है Internet Terminologies इस लेसन में हम सबसे पहले Internet में इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ Terminologies के बारे में जानते हैं सबसे पहले हम www को समझते हैं जैसा के हमने पिछले लेसन में आपको बताया था कि शुरू में Internet का इस्तेमाल, academics और research communities तक महदूद था लेकिन 1991 में, Tim Berners-Lee और European Lab के members ने नया सिस्टम तज्वीज किया जिसको www यानी World Wide Web का नाम दिया गया Web के माइनी जाल के हैं यानी ये information का एक जाल है जो पूरी दुनिया पर फैला हुआ है World Wide Web दरसल documents का online मजमूआ है जो दुनिया भर के computers जिनको servers कहते हैं में store है ये servers Internet के जरिए connected होते हैं जब हम Internet से connected होते हैं तो हम World Wide Web से घर बैठे हर किसम की information को हासिल कर सकते हैं World Wide Web से information को हासिल करने के लिए Web Browser को इस्तेमाल किया जाता है जिसको हम आगे के section में discuss करेंगे बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि Internet और World Wide Web एक ही term है लेकिन ऐसा नहीं है Internet और www यानि World Wide Web दोनों मुक्तलिफ terms हैं World Wide Web इंटरनेट के जरीए information को एक्सेस करने का तरीका एक कार है जबके Internet और बहुत से मकासित के लिए इस्तमाल होता है जिसमें इंस्टन्ट मैसेजिंग और इमेल वगेरा शामिल है वेब पेज, वेब साइट, वेब सर्वर जब हम Internet को इस्तमाल करते हैं तो इसमें वेब पेज, वेब साइट और वेब सर्वर की terms को बहुत ज़्यादा इस्तमाल करते हैं लहाज़ा आए इनको define करते हैं सबसे पहले हम वेब साइट को समझते हैं वेब साइट दरसल मालूमात का जरिया है। ये किसी भी टॉपिक के बारे में बहुत स्यादा मालूमात फराहम करता है। हर वेब साइट को कोई इंडिविज्वल, कमपनी, और्गनाइजेशन या इंसिट्यूट पगेरा मेंटेन करते हैं। यानि इसमें लेटिस्ट इंफरमेशन आड़ करते रहते हैं। जिस तरह एक किताब बहुत से सफात का मजमूआ होती है। बिलकुल उसी तरह एक वेब साइट में एक से ज्यादा वेब पेजीज होते हैं। वेब पेज एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें साउंड्स, इमिजिज, टेक्स्ट और वीडियोज वगेरा शामिल होती हैं। जिस तरह किसी किताब को बुक्शॉप से हासल करते हैं, इसी तरह किसी वेब साइट को अपने कम्प्यूटर में देखने के लिए एक दूसरे कम्प्यूटर से रिक्वेस्ट करना परती है। इस कम्प्यूटर को वेब सर्व कहते हैं। ये ऐसे computer होते हैं, जो internet से हर वक्त connected होते हैं. हर website का अपना server होता है, जो इस website को handle करता है. Web server में एक खास software होता है, जिससे मुख्तले websites को web server में store किया जाता है. मसलन, ये एक web page है. जब एक से ज़्यादा web pages को एकठा किया गया, तो इसे website का नाम दिया गया है. Internet Service Provider, ISP इस section में हम आपको बहुत अहम term, ISP के बारे में बताते हैं. ISP, Internet Service Provider का मुखफ़ है. जैसा के नाम से जाहर है, ISP इंटरनेट फराहम करने वाली कमपनी है. ISP ऐसी organization को कहा जाता है, जो सारफीन से कुछ फीस लेकर Internet connection की सहूलत फराहम करते हैं. ये हर वक्त Internet से connected रहते हैं. जो भी Internet से connect होना चाहे, वो अपने local Internet Service Provider के ज़रिये connect हो जाता है. और इस तरह पूरा Internet उसकी access में आ जाता है. जब आप अपने computer से Internet को connect करना चाहते हैं, तो इसके लिए ISP आपको username, password, access number फराहम करती हैं, जिसकी मदद से आप computer से Internet को connect कर सकते हैं. हमने Internet में इस्तमाल होने वाली basic terminologies के बारे में तो जान लिया. लेकिन इसको सीखने और काम शुरू करने से पहले, हम Internet को अपने computer से connect करना सीखते हैं. इसके लिए पहले हमें मालूम होना चाहिए कि Internet को connect करने के लिए कौन से hardwares और softwares की ज़रूरत होती हैं. Internet को connect करने के लिए सबसे पहले एक अच्छे speed के computer की ज़रूरत होती हैं. इस computer के अंदर modem भी install होना चाहिए जिसकी मदद से आप Internet को connect कर सकते हैं. एक बात आपको बताते चलें कि आजकल Internet connect करने के लिए telephone line और modem के अलावा नितनाई तरीके इस्तमाल होते हैं. आईए उनके बारे में जान लें. ISDN Integrated Service Digital Network एक digital phone line है जिससे ISP और इसके computer के दरम्यान data transfer करने की speed modem से ज्यादा है. आप घरों में जिस केबल को टेलेविजन के साथ attach करते हैं, उसी केबल से आप Internet को भी connect कर सकते हैं. और इसमें आपको telephone line की जरूरत नहीं होती. आप direct broadcast satellite से भी Internet को connect कर सकते हैं. आज कल Internet connect करने के लिए DSL connection जानी Digital Subscriber Line connection भी इस्तमाल हो रहा है. ये एक बहुत high speed connection है, जिसमें आम telephone lines ही इस्तमाल होती हैं, लेकिन इसके बहुत ज़्यादा फाइदे हैं. इसके अलावा, mobile company भी आपको 3G, 4G Internet की सहूलत मोहिया करती हैं, जिसके जरीए आप mobile phone के साथ साथ अपने computer से भी तेज रफ़तार Internet से इस्तफ़ादा कर सकते हैं. Wi-Fi एक और जदीद technology है, जिसके तहएद आप बगएर किसी cable के Internet से connect हो सकते हैं. Wi-Fi इस्तमाल करने के लिए आपको wireless Internet की रेंज में होना चाहिए. Web Browser इस section में हम ये सीखेंगे कि Web Browser क्या होता है और Browse करने से क्या मुराद है. Browse का मतलब है किसी चीज को देखना, जैसे किसी magazine के सफाहत को पलटना और उसके अंदर देखना, दरसल Browse करना है. इसी तरह जब बाजार में मुक्तलिफ लोग शाप्स के बाहर नजर आने वाले चीजों को देख रहे होते हैं, तो वो दरसल Browse कर रहे होते हैं. इसके अलावा, इस तरह कि जितने काम हैं, जैसे library cupboard में पड़ी कुई किताबों को देखना, टीवे में मुक्तलिफ चानल्स को देखना वगेरा, ये सब दरसल Browse करना है. बिल्कुल इसी तरह जब हम इंटरनेट को इस्तमाल करते हुए मुक्तलिफ वेब साइट्स को देखते हैं, तो इसको भी Browse करना कहते हैं. जिस तरह किसी audio cassette को स्तनने के लिए tape recorder की जरूरत होती है, या किसी वीडियो फिल्म को देखने के लिए VCR और TV की जरूरत होती है, इसी तरह किसी वेब साइट को computer पर देखने के लिए web browser की जरूरत होती है. यानि, web browser एक ऐसा computer program है, जिसकी मदद से हम World Wide Web की information को अपने computer में देख सकते हैं. हम यूँ भी कह सकते हैं, कि web browser ऐसे programs हैं, जिनकी मदद से हम web pages को explore कर सकते हैं. वेब browser बहुत से हैं, जैसे Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox वगेरा, लेकिन हम Internet Explorer 11 को डिसकास करेंगे. इन सब browsers का बुन्यादी मकसद, web pages को computer screen पर दिखाना है, लेकिन हर browser मुख्तलिफ features फ्राहम करता है. मसलन, ये Internet Explorer 11 का web browser है. इसमें इस वक्त आपको एक web page नजर आ रहा है, जिसमें text और images वगेरा शामिल हैं. इस web page के text data और images में links बने हुए हैं. चिन पर क्लिक करने से, इन links से जुड़ा page open हो जाएगा. वेb browser हमें और भी बहुत से features प्रोवाइड करता है. मसलन, बहुत से browsers में bookmark या favorites का feature होता है, जिसकी मदद से हम अपने पसंदीदा web pages को save भी कर सकते हैं. जब हम browser में मुख्तले web pages को visit करते हैं, तो इन तमाम visit किये हुए pages का record history list में store हो जाता है. इनके अलावा और बहुत से features हम आगे आने वाले lessons में तफसील से देखेंगे. Internet Explorer 11 तास्क बार से Internet Explorer के icon पर click करके आप Internet Explorer को open कर सकते हैं. या फिर start menu पर click करें, फिर अपना mouse pointer all programs के ऊपर ले जाएं, और फिर Internet Explorer के icon को click करें. अब हमारे सामने Internet Explorer 11 का browser open है. इसके basic components को तफसील से डिसकस करते हैं. सबसे उपर वाली strip को title bar कहते हैं. Title bar के right side पर minimize, restore और close के button होते हैं. इन पर click करके हम browser की window को minimize, maximize और close कर सकते हैं. Title bar के नीचे बने box को address bar कहते हैं. इसमें आपको currently web page का URL नजर आ रहा है. अगर आप इसको तब्दील करके किसी और web page को open करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप address bar में URL को type भी कर सकते हैं. एड्रेस बार के साथ ये new tab है, जिसमें हम एक और web page को open कर सकते हैं. एड्रेस बार और new tab के सामने, दाइन तरफ ये तीन icons नजर आ रहे हैं. पहला icon home का है, तूसरा icon favorites का है, और तीसरा icon tools का है. इनकी तफसील हम आगे चल कर देखेंगे. एड्रेस बार की बादवाली स्ट्रिप को menu bar कहते हैं. इसमें वो तमाम options मौजूद हैं, जिनकी मदद से हम web pages को copy, save और close वगईरा कर सकते हैं. ये favorites bar है. इसकी मदद से आप toolbar से direct web pages को open कर सकते हैं. इसके बारे में मजीद तफसील हम आगे के lessons में सीखेंगे. ब्राउजर में ये portion browser pan कहलाता है. बाज browsers में इस portion को content area भी कहते हैं. इसमें आपको current web page के contents नजर आते हैं. जिनमें text, images, graphics, colors, links वगएरा शामिल हैं. वेब address जैसे किसी जगा जाने के लिए address की जरूरत होती है, उसी तरह किसी website को खोलने के लिए भी एक address की जरूरत होती है. जिसे हम web address या URL कहते हैं. URL का मतलब है universal resource locator. किसी में URL में हम ये बताते हैं कि website किस organization के बारे में है. यानि कि web address से मुराद वो address है, जिसके मदद से हम website पर जाते हैं या website खोलते हैं. इंटरनेट पर हर साइट का address मुक्तलिफ होता है. आमतोर पर URL के दो हिससे होते हैं. हम http colon front slash front slash www.bu.edu.pk को डिसकेस करते हैं. पहला हिस्सा, http colon front slash front slash दूसरा हिस्सा www.vu.edu.pk पहला हिस्सा protocol के बारे में बताता है कि ये website किस protocol को use करते हुए open होगी. आईए, अब हम इंटरनेट में इस्तेमाल होने वाले protocol को समझते हैं. पहले हम protocol को define करते हैं. एक computer से जब कोई information दूसरे computer पर exchange होती है, तो वो कुछ खास rules के तहद होती है. इन set rules को protocol कहते हैं. इंटरनेट में मुख्तलिफ किस्म के protocol इस्तेमाल होते हैं, जैसे FTP, TCP, IP, HTTP, HTTPS वगेरा. पहले हम HTTP को समझते हैं. HTTP दरसल Hypertext Transfer Protocol का मुखफफ है. ये web server से web pages को transfer करने का protocol है. HTTP का बुनियादी मकसद इन web pages को browser में दिखाना है, जिन में hyperlink बने होते हैं. जब हम किसी browser में कोई URL टाइप करते हैं, तो इसके शुरू में HTTP लिखा जाता है. इसका मतलब ये है कि web server से web pages को transfer करो, जिन में hypertext, hypermedia links वगेरा हों. HTTPS से मुराद, hypertext transfer protocol secure है, जिसका बुनियादी मकसद, web server से web pages को transfer करने के साथ साथ, website की authentication भी है, ताके internet के जरिए, दो computers के दर्मियान एक महफूज communication हो. FTP, File Transfer Protocol का मुखफफ है. इस protocol को इस्तमाल करके हम files को server से access कर सकते हैं. जिस तरह HTTP की मदद से web server से web pages को transfer किया जाता है, इसी तरह FTP protocol की मदद से FTP server से file को transfer किया जाता है. FTP server इंटरनेट पर ऐसे computers होते हैं, जिन में मुख्तलिफ किसम की files को store किया जाता है. ये servers मुख्तलिफ departments जैसे colleges, universities वगेरा maintain करते हैं. FTP servers में कुछ files ऐसी भी होती हैं, जिन को copy करने के लिए पहले उनका खुफिया code बताना होता है. आप FTP server से मुख्तलिफ किसम की files को copy कर सकते हैं. मसलन, text file के जरिए, आप अखबार, magazine और documents वगेरा copy कर सकते हैं. दूसरा हिसा IP address या domain name होता है. डूमेन क्या होती है? डूमेन दर असल computers का group होता है, जिसमें computers एक दूसरे से information शेर करते हैं. और domain name भी आपके नाम जैसा ही किसी site का नाम है. जैसे आप लोगों को उनके नाम से बुलाते हैं, ऐसे ही हम site को उनके नाम से open करते हैं. IP address को अगर हम daily life में देखें, तो ये भी phone number के जैसा ही एक number है. यानि जैसे एक phone number किसी दूसरे person का नहीं हो सकता, ऐसे ही internet पर हर computer का IP address फर्क होता है. IP address कुछ इस तरहां का होता है, 203.215.176.42. Numbers को याद करना मुश्किल होता है. इस problem को solve करने के लिए हम host masking कर लेते हैं. यहां हम host masking को understand करने के लिए mobile phone की example लेते हैं, जैसे हम किसी के number के साथ name set कर देते हैं, जैसे 0123-123-4567 के साथ अली लिख लिया. अब आपको number याद करने की जरूरत नहीं. आप mobile की address book से अली name निकाल कर number dial कर सकते हैं. ऐसे ही बजाए इसके कि सारा IP address याद किया जाए, हम इस IP address की host masking कर लेते हैं. और virtual university के IP address की बजाए, सिर्फ host name यानी www.vu.edu.p के याद कर लेते हैं, जो के हमारे लिए याद करने में आसान होता है. डूमेन नेम में www है, जो के worldwide web का मुखफफ है. इसके बाद इस website को बनाने वाले के बारे में information होती है. जैसे .vu यानी ये website virtual university ने डिजाइन की है. इसके इलावा डूमेन नेम्स में BBC, CNN और Yahoo वगरा होते हैं. डूमेन नेम में वो हिस्सा जिसमें तीन लेटर्स लिखे होते हैं, वो डूमेन की specification के बारे में बताते हैं. जैसे .org एक organization को जाहिर करता है, .edu एक तालीमी अधारे को और .com एक commercial अधारे को जाहिर करता है. पास डूमेन नेम्स के आखर में दो लेटर्स की abbreviation भी होती है. ये किसे मुल्क का country code होता है, जैसे US for United States, UK for United Kingdom. और P.K. for Pakistan वगेरा. इस वक्त आपको screen पर कुछ मशूर websites के URL नजर आ रहे हैं. इन में protocol और webpage के domain name labeled हैं. Home page. जब हम web browser को start करते हैं, तो सबसे पहले हमें जो webpage नजर आता है, उसे homepage या start page कहते हैं. Home page दरसल किसी भी website का पहला page होता है. इसमें इस website को मजीद explore करने के links बने होते हैं. आईए. इस section में हम homepage को देखना या तब्दील करना सीखते हैं. इसके लिए पहले हम browser को start करते हैं, जिसका तरीका हम पहले ही सेख चुके हैं. आप देख रहे हैं कि हमें Google की website नजर आ रही है, यानि इस browser का homepage Google को set किया गया है. अब हम इस page को तब्दील करके homepage www.vu.edu.p के बनाना चाहते हैं. आईए. इसका तरीका सीखते हैं. सबसे पहले हम menu bar में से tools menu को open करते हैं. हमारे सामने ये list open हो गई है. हम internet options पर click करते हैं. हमें ये dialogue box नजर आ रहा है. यहां आपको general tab में homepage के नीचे तीन buttons नजर आ रहे हैं. Use current, Use default और Use new tab. Use current के button पर click करने से जो site खुली हो और आप देख रहे हैं, उस site का address homepage के तौर पर set हो जाता है. Use default के button से जो default page हो, set हो जाता है. यानि वो page, homepage के तौर पर set हो जाता है. और Use new tab के button से, homepage blank पर set हो जाता है. यानि के कोई site या webpage as homepage नहीं रहता. इसी dialogue box के homepage section के address box में, हम VU का URL टाइप करते हैं. फिर OK के button को click करते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं, screen पर कोई तबदीली नहीं हुई है. अब हम तबदील किये हुए homepage को देखने के लिए, पहले हम browser को close करते हैं, फिर उसके बाद दुबारा browser को open करते हैं. अब आप देख रहे हैं कि browser को दुबारा start करने से हमें Google की बजाए VU का webpage नजर आ रहा है. यानि अब Google की बजाए VU.edu.pk homepage बन गया है. लीजिए, हमने homepage को तबदील करने का तरीका सीख लिया है. आप इसी तरीके के मताबग जिस page को homepage बनाना चाहें, बना सकते हैं. New tab बाज उकात ऐसा होता है, कि हम एक webpage में काम कर रहे होते हैं, और ये चाहते हैं, कि इसे close किये बगएर किसी और webpage को open करें. क्यानि एक वक्त में एक से ज्यादा pages को open करना चाहते हैं. जी जनाब, browser हमें ये facility भी फरहाम करता है. इसके लिए new tab की option को इस्तमाल किया जाता है. आईए इसको सीखते हैं. इस वक्त आपको Google की website नजर आ रही है. इसके साथ साथ हम virtual university की website को भी browse करना चाहते हैं. यानि एक वक्त में एक से ज्यादा web pages को open करना चाहते हैं. ऐसा करने के लिए हम Google की टैब के साथ इस छोटे से खाली हिस्से को जिसे new tab कहते हैं, क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि ऐसा करने से address bar खाली नजर आ रहा है. जानि अभी इसमें किसी website का URL नहीं लिखा गया. अब हम address bar में virtual university का URL टाइप करते हैं और enter key को दबाते हैं. आप देख रहे हैं कि हमने एक वक्त में एक से ज्यादा websites को open कह लिया है. Stop Refresh Button जब हम browser में मुक्तले web pages को देख रहे होते हैं तो बहुत सी ऐसी situations होती हैं जिनमें हम web pages को open होने से रोकना चाहते हैं. आईए इससे सीखते हैं. बाज उकात किसी web page को open होने में बहुत सेदा time लग जाता है. ऐसी situation में हम इस web page को open होने से रोकना या stop करना चाहते हैं. ऐसा भी हो सकता है कि हमने गलती से किसी ऐसे link पर click कर दिया हो, जिस पर click नहीं करना था. ऐसी situation में भी हम आगे proceed नहीं करना चाहते, बلके इसी page को रोकना या stop करना चाहते हैं. या फिर जब कोई web page open हो रहा होता है और इसके contents नजराना शुरू होते हैं तो हमें महसूस होता है कि हमें ये information नहीं चाहिए जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि internet explorer bbc.com के page को open कर रहा है हम इसको open करने से रोपना चाहते हैं इसके लिए हम address bar में बने cross के button जिसको stop button कहते हैं पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि browser web page को open करने से रुख गया है और वोही cross का निशान अब एक circular arrow बन गया है अब हम इसको refresh button कहते हैं दरसल ये एक ही button किसी भी website को stop करने और उसे refresh करने का काम करता है refresh करने से ये मुराद है कि अगर आपने एक web page को काफी देर पहले open किया है और आप चाहते हैं कि इस page में की गई तबदीलियों को देखें या अगर एक page सही तरह लोड नहीं हुआ और आप उसको reload करना चाहते हैं लेकिन इसके लिए आपको address दोबारा type न करना पड़े तो आप ऐसा भी कर सकते हैं इसके लिए हम address bar में मौजूद इस circular arrow जिसको refresh button कहते हैं पर click करते हैं तो देखिए, browser ने उस रुके हुए page को दुबारा load करना शुरू कर दिया है जब हम किसी web page को refresh करते हैं तो जो website open होती है इसकी request दुबारा server को भीजी जाती है और वो latest तबदीलियों के साथ आपको नजर आती है आएए इसको एक और मिसाल से सीखते हैं इस वक्त आपको एक mail पेज open दिखाई दे रहा है इसके inbox में चार messages पड़े हुए है हमने इसको काफी देर पहले open किया था अब हम ये देखना चाहते हैं कि इनके inbox में कोई तबदीली तो नहीं हुई इसको देखने के लिए हम address बार में बने refresh के बटन को क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि इसके inbox में अब चार की बजाए 8 messages नजर आ रहे हैं इस तरह से आप refresh बटन को इस्तमाल करके एक web page को latest तबदीलियों के साथ देख सकते हैं जब आप browser को open करते हैं और उसमें मुक्तले websites को visit करते हैं तो उन visited sites का record browser में save होता जाता है ऐसा भी मुम्किन है कि आप उन visited sites के URLs को दुबारा access करें हमारी visit की हुई site browser के history में save होती है हम history को open करके visit sites को दुबारा देख सकते हैं आईए इसको सीखते हैं इस वक्त हमारे सामने internet explorer का browser open है हम address bar के दाएं तरफ बने हुए favorites के icon पर जो के एक star की तरह है click करते हैं जैसे ही हम इस icon पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि एक window open हो गई है इसमें तीन tabs हैं हम history के tab पर click करते हैं इसमें हमारे पास ये option है हम चंद गुजश्चता हफतों या आज की दिन में visit की हुई websites के नामों की list देखें मिसाल के तौर पर इस वक्त हम today को click करते हैं आप देख रहे हैं कि हमारे सामने websites की list open हो गई है ये आज की visited sites की list है history list में जब हम किसी website पर click करते हैं तो इसमें हमने जो web pages visit किये होते हैं इन सब के URL नजर आते हैं हम इन web pages पर click करके इनको दोबारा देख सकते हैं history list को मजीद arranged form में देखने के लिए हम view by date के साथ बने arrow button पर click करते हैं इस list में हम view by date, view by site, view by most visited और view by order visited today की तरतीब से हम websites के URLs को देख सकते हैं हम history list में दिनों की तादाद को कम या ज्यादा भी कर सकते हैं आए इसको सीखते हैं इसका तरीका ये है के पहले हम tools menu को open करते हैं फिर इस में internet options पर click करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है हम इसके browsing history section में settings पर click करते हैं अब हमारे सामने एक नई window आ गई है हम इसके दूसरे tab यानि history पर click करते हैं यहां से days to keep pages in history के सामने से value 5 को select करते हैं फिर ok के button पर click करते हैं deleting history of internet browsing जब history list में websites के URL की तादाद बहुत ज्यादा हो जाए तो हम इन में से गेर जरूरी URLs को delete भी कर सकते हैं आईए इसका तरीका सीखते हैं इस वक्त हमें browser की right side में history list नजर आ रही है सबसे पहले इसमें हम उस link पर right click करते हैं जिसको हमने delete करना है जो sub menu नजर आ रहा है इसमें हम delete की option पर click करते हैं अब हमें ये dialogue box नजर आ रहा है इसमें हमने एक दफा फिर confirm करना है कि क्या वाकई इसको delete करना चाहते हैं हम yes पर click करते हैं ये देखें हमारा मतलूबा URL अब list दे delete हो गया है हम history list के web pages को one by one delete करने के अलावा ऐसा भी कर सकते हैं कि history list में से तमाम website के URL को खत्म कर दें आईए इसे सीखते हैं इसके लिए पहले हम tool menu को open करते हैं और इसमें internet option पर click करते हैं इसके बाद हम general tab पर click करते हैं फिर इसमें browsing history section में delete पर click करते हैं हमारे सामने एक और window आ गई है जिसमें से हमने select करना है कि history में से कौन कौन सा data delete करना है फिलहाल हम कोई तबदीली किये बगेर नीचे से delete का button प्रेस करते हैं और browser अपनी history से record delete करना शुरू कर देता है आप देख रहे हैं कि अब history की window में हमें कोई URL नजर नहीं आ रहा यानि history list delete हो गई है यूजिंग help feature अगर आपको web browser के बारे में कुछ जानना हो तो आप application की help को use कर सकते हैं इसे open करने के लिए या तो keyboard से F1 की key press करें और या फिर menu बार से help पर click करें और फिर internet explorer help पर click करें click करने से आपके सामने एक नई window open हो गई है इसमें सारी information मौझूद है browser के बारे में आप जो information लेना चाहें ले सकते हैं search help के box में आपको जिस चीज़ के बारे में information चाहिए हो लिख कर enter करें तो आपको इसके बारे में काफी मालूमात हासिल होंगी view settings internet explorer की screen को मुख्तलिफ sizes में देखा जा सकता है internet explorer की window की size को आप छोटा, बड़ा, minimize या full screen कर सकते हैं आप cross के साथ वाले button restore को क्लिक करके screen को restore down कर सकते हैं और इसी button को दुबारा क्लिक करके आप इसे maximize कर सकते हैं ये button जिस पर minus का निशान बना हुआ है, इस पर क्लिक करके आप अपना page minimize कर सकते हैं और task bar में मौझूद इस icon पर क्लिक करके दुबारा restore कर सकते हैं अगर हम page का size अपनी मर्जी का करना चाहते हैं, तो हम पहले इसको restore down करते हैं अब page के निचले corner पर mouse pointer ले जाते हैं और left mouse button को दबा कर रखते हुए mouse को drag करते हैं अब अपनी मर्जी के size पर ले जाकर mouse को छोड़ देते हैं, यूं हम page का size अपनी मर्जी के मताबक कर सकते हैं Modifying Display Toolbar Toolbar पर bars को लाया या गाइब किया जा सकता है ऐसा करने के लिए toolbar पर यहां किसी जगह right click करें अब जो list open हुई है, उसमें आप देख सकते हैं कि कुछ bars के सामने tick का निशान लगा हुआ है इसका मतलब है ये bars पहले से ही menu bar में मौजूद हैं जबके जिनके सामने tick का निशान नहीं, आप उनको toolbar में ला सकते हैं अब इस list से जो bar आप toolbar में रखना चाहते हैं, इसे click कर दें और पहले से मौजूद किसी bar को गाइब करना हो तो इसे एक bar और click कर दें Display Settings अब हम किसी browser के अंदर देखे जाने वाले web page की zoom setting और text size को तबदील करना सीखते हैं मसलन हम google.com को open करते हैं और इसके search box में पाकिस्तान लिखकर enter करते हैं अब हम menu bar से view पर click कर रहे हैं जो list open हुई है, उसमें mouse pointer को zoom के उपर लेकर जाते हैं तो देखें, इसके आगे मजीद options आ गई हैं हम इसमें से पहली option zoom in पर click करते हैं ये देखें, हमारा web page 25% मजीद बड़ा हो गया है ये काम हम keyboard से control की की और फिर जमा के sign को दबाने से भी कर सकते हैं इसी तरह control की की और मनफी के sign को प्रेस करने से web page छोटा हो जाता है जैसा कि आप देख रहे हैं इसी तरह हम किसी भी website के ऊपर मौजूद text के size को भी बड़ा या छोटा कर सकते हैं इसके लिए हम menu bar से दोबारा view पर click करते हैं यहां से text size पर mouse pointer को ले कर जाते हैं तो हमारे सामने एक नई list आ गई है यहां से हम smallest से लेकर largest की option को select कर सकते हैं जिससे हमारे text का size छोटा या बड़ा हो जाता है जैसा कि आप देख रहे हैं Closing the browser application जब हम browser में अपने काम को खत्म कर लेते हैं यानि मुख्तलिफ web pages को visit करना, search करना, newspaper पढ़ना वगएरा तो फिर हम browser को close कर लेते हैं browser application को बंद करने के लिए आप mouse की मदद से उपर दाइंक ओने में cross के button पर click कर सकते हैं या फिर keyboard की मदद से alt plus F4 की key को एक साथ दबाएं अब आप देख रहे हैं कि आपका browser close हो गया है Summary इस lesson में आपने सीखा कि internet service providers क्या है और इसका क्या काम है वो program जिसमें हम web document या websites देखते हैं उसे internet browser कहते हैं browser को कैसे use किया जाता है, URL क्या होता है और इसके कितने हिस्से होते हैं internet explorer 11 के मुक्तलिफ हिसे और इसके features को डिसकास किया और browser की history और view settings के बारे में जाना और इसके किपने हे परह साथ कियाות लुक्तलिफ Johann